नियूजेटी इंडिया पूछते हैं सर कल हमने बाचीत का दोर देखा और आज कुछ हमें हिंसक जड़पे भी देखने को मिली अखिरकार बात कहां तक आगे बढ़ रही है इसको इस इश्यू को सॉल्फ करने में दो हजार चौदा से ही जब से मोधी सरकार आई क्रिशी एवं किसान कल्यान मंत्रा ले किसानों के कल्यान के लिए भी बहुत सारी योजनाय लाए और इनको धरातल पर लागू भी किया और मैं कहना चाहता हूं हम पहले दिन से किसान कल्यान के लिए काम कर रहे थे आज भी कर सांग उठी तब तब सरकार चरचा के लिए आगे आई हमारे मनत्री चंड़ी गए लगातार कई घंटे चरचा में बैठे देर-रातरी तक और अंत तक टेबल पर बैठके यही कहते हैं हम नहीं गए हमारे मनत्री नहीं कई परदर्शन कारी चर्चा को छोड़ कर गए तो इसलिए मैं कहना जाता हूं सरकार सदैव चर्चा के लिए त्यार थी और आगे भी रहेगी तो सरकार की और से ना कभी पहले कमी थी ना आज दूसरा विशे में आपके सामने रखना चाहता हूं कि कुछ लोग इसमें राजनितिक रोटिया सेखना चाहते हैं आज कॉंग्रेस का जो ब्यान आए मुझे तो हसी आती है कॉंग्रेस का ब्यान सुन पर है अब आती है MSP की बाद जिस पे लगा अतार ये विपक्षी दल ये इनको इतना भटकाते हैं तो किसी भी आंकडे में किसी भी तुलना में कॉंग्रेस फीकी किया मोदी जरकार ने तो भारत रतन से सम्मानित किया दोनों को अनुराग जी सब आपने आकड़े गिनाय और कंपेरिटिव अनेलिसिस किया अब आखिरकार मानेंगे कैसे प्रदर्शन कारी मानेंगे कैसे अब क्योंकि वो तो उठकर चले गए तो इस बाबत क्या प्रयास कि जा रहे हैं देखिए किसी भी बात का हल चर्चा से निकलता है अगर कतर का उधारन भी लेंगे हमारे नौ सेना के अधिकारियों को जिस तरह से वहां पर गिरफतार किया गया था फांसी की सजा थी मोदी जी ने देश की हित देश के एक एक नागरी के हित की बात की तो आज उनको पहले फांसी की सजा हुई फांसी से उनको उमर क्याद की हुई फिर उमर क्याद से अब उनको रिहा किया गया यह बात्चित से ही हल हुआ है झाल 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 झाल